राघौगढ़ में एक नदी है चौपेट नदी, और इसे लेकर कहावत है कि चौपेट के इस पार राजा यानी दिग्विजय सिंह और उस पार महाराजा यानी ज्योतिरादित्य सिंधिया। बरसों से चली आ रही ये कहावत अब बदल गई है। अब चौपेट के इस पार भी ज्योतिरादित्य सिंधिया ने आमद दे दी है। राघौगढ़ से दो बार के विधायक रहे मूल सिंह दादा के बेटे हीरेंद्र सिंह ने BJP का दामन थाम लिया है। हीरेंद्र सिंह के BJP में शामिल होने के बाद सिंधिया ने कहा कि राघौगढ़ में नए अध्याय की शुरुआत हुई है। सिंधिया ने राघौगढ़ में उस कार्यक्रम की याद ताज़ा की जिसमें वो दिग्विजय सिंह के बेटे और राघौगढ़ विधायक जयवर्धन सिंह के साथ हीरेंद्र सिंह के पिता की स्मृति में दौड़े थे। सिंधिया ने कहा कि अब दौड़ लगाने की बारी हीरेंद्र सिंह की है।
अब बारी है आपकी दौड़ने की, अब बारी है आपकी दौड़ने की, अब बारी है आपकी दौड़ने की, अब बारी है आपकी दौड़ने की।
सिंधिया ने दिग्विजय के परिवार पर हमला बोलते हुए कहा कि मूल सिंह दादा का इस्तेमाल केवल सीट खाली होने के समय किया जाता था। जब बेटे को टिकट देने की बारी आई तो दिग्विजय सिंह ने मूल सिंह के सामने हाथ जोड़ लिए। मूल सिंह दिग्विजय सिंह के बेहद करीबी रहे हैं और दिग्विजय सिंह खुद उन्हें दादा कहकर संबोधित करते थे। मूल सिंह दो बार राघौगढ़ से विधायक रहे हैं और ये सीट परंपरागत रूप से दिग्विजय सिंह की है। जब सिंधिया और दिग्गी दोनों CONGRESS में थे तब चौपेट नदी को ना तो दिग्विजय ने पार किया ना ही सिंधिया ने। लेकिन जब सिंधिया BJP में शामिल हुए तो जयवर्धन और लक्ष्मण सिंह ने चौपेट नदी को पार कर सिंधिया को चुनौती दी और अब इसे इसी का जवाब माना जा रहा है। बहरहाल राघौगढ़ के किले भेदने के लिए सिंधिया ने पहला कदम बढ़ाया है। राजनीति के जानकारों का मानना है कि किले को फतेह करने की राह इतनी आसान नहीं है।